भारतिय जनता युवा मोर्चा शिम्ला मंडल ने भाजपा मुख्याले दीब कमल में एक बैठक आयोजित की बैठक में केंद्र सरकार द्वारा चलाए गई विभिन कल्यानकारी योजनाओं को जनजन तक पहुचाने के विशे में राजधानी शिम्ला के भाजपा मुख्याले दीब कमल में भारतिय जनता युवा मोर्चा द्वारा बैठक का आयोजिन किया गया जिसमें शिमला लोकसभा सांसद विरेंदर कशप ने बत और मुख्या दी थी शिरकत की इस मौके पर बैठक में जिला के तीन विधान सभाक्षेत्रों के प्रतीनी थी प्रदेश महामंतरी अरुन फाल्टा, प्रदेश उपाध्यक्ष रिशी थाकुर वप्रदेश मीडिया प्रभारी विरेंदर ने भाग लिया इस दौरान बैठक में केंदर सरकार की कल्यानकारी योजनाओं को जन जन तक पहुँचाने की रणनीती तयार की गई सिटी चैनल से बात करते हुए भाजूमों के जिला अजख्ष पारूल शर्मा ने बताया कि बैठक में केंदर सरकार द्वारा चलाई गई विभिन योजनाओं को आमजन तक पहुचाने पर चर्चा की गई उन्होंने कहा कि बैठक में भाजूमों कारे करताओं ने बर्चर कर भाग लिया और प्रदेश मीडिया पर वारी विरेंदर जी रहेंगे इस बैठक का में बिंदू यही है कि जो केंदर सरकार के द्वारा योजनाओं चलाई गई है वो कारेकरताओं के माध्यम से जन जन तक किस तरह से पुच जाई है वहीं इस मौके पर सांसद विरेंदर कश्यप ने कहा कि केंदर सरकार के चार साल विकास से भरे हैं उन्होंने कहा कि सरकार द्वारा चलाई गई विभन योजनाओं को आमजन मानस तक पहुचाने के लिए इंटरेक्शन विद यूथ अभियान चलाए गया है जिसके तहट शिम्ला में बैठक का आयोजन किया गया 26 मई से लेकर अभी 11 जोन तक बड़ा अभियान लिया गया है और जो इन चार वर्षों में मोदी सरकार की विभन योजनाओं हैं कारेक्रम हैं उन्हों सब को जनजन तक पहुचाने के लिए जो एक बड़ा अभियान लिया गया और इसी के अंतरगत हमने खास करके शिम्ला पारलिमेंटरी कॉंस्ट्वनसी में एक इंटरेक्शन विद दा यूज के नाम से जो है वो एक कारेकरम का आरंद किया है पिछले काफी दिनों से तो आज इसी के अंतरगत हमारा जिला शिम्ला का जो भारतिय जनता ही हुआ मोर्चा है उसकी एक बैठक रखी गई है ब्यूरो रिपोर्ट सिटी चैनल शिम्ला